आपका पहला सवाल है दुनिया का सबसे बुधिमान पक्षी कौन सा है आपका ओप्षन है A. तोता, B. हंस, C. कबूतक, D. ग्रे पैरेट आपका सही जवाब होगा D. ग्रे पैरेट आपका दूसरा सवाल है रात को लाल दिखने वाला ग्रह कौन सा है आपका ओप्षन है A. सनिगरा, B. मंगलगरा, C. बुधगरा, D. सुक्रगरा आपका सही जवाब होगा B. मंगलगरा, आपका तीसरा सवाल है विश्व में सबसे पाले किस देश ने राष्टगान प्रारंभ किया था? आपका ओप्षन है A. भारत, B. जापान, C. रूस, D. पाकिस्तान आपका सही जवाब होगा B. जापान आपका चौथा सवाल है जै जवान जै किसान का नारा किस ने दिया था? आपका ओप्षन है A. गांदेजी, B. भगत सिंग, C. लाल बहादूर सास्त्री, D. सरदार पटेल आपका सही जवाब होगा C. लाल बहादूर सास्त्री सवाल लंबर पाँच शरीर का कौन सा अंग बिजली पायदा करता है? आपका ओप्षन है A. दिमाग, B. आखें, C. हड़ी, D. बाल आपका सही जवाब होगा A. दिमाग आपका सवाल लंबर छे, कौन सा जानवर भूक लगने पर अपने सरीर को खा सकता है? आपका ओप्षन है A. चूहा, B. बिल्ली, C. उल्लू, D. खरगोस आपका सही जवाब होगा A. चूहा सवाल लंबर साथ, किस देश में आधी रात को सूरे चमकता है? आपका ओप्षन है A. नारवे में, B. इस्पैन में, C. इटली में, D. जापान में आपका सही जवाब होगा A. नारवे में सवाल लंबर आठ, हम बेड कर जैनती कब मनाया जाता है? आपका ओप्षन है A. बारा फरवरी को, B. चौहदा जन्वरी को, C. पंदरा अप्रेल को, D. चौहदा अप्रेल को आपका सही जवाब होगा D. चौहदा अप्रेल को सवाल नमबर नो, किस राज्य में मैलाओं की संक्या पुरुसों से अधिक है? आपका ओप्षन है A. केरल, B. बिहार, C. गुजरात, D. उत्तर प्रदेश आपका सही जवाब होगा A. केरल सवाल नमबर दस, ऐसा कौन सा पच्छी है, जो कभी पेड़ पर नहीं बैड़ता है? आपका ओप्षन है A. मोर, B. हन्स, C. टिटोनी, D. मुर्गा आपका सही जवाब होगा C. टिटोनी सवाल नमबर ग्यारा तितली का जीवन काल कितने दिनों का होता है? आपका ओप्षन है A. पंदरा दिन, B. अठारा दिन, C. दस दिन, D. वीस दिन आपका सही जवाब होगा A. अंदरा दिन सवाल नमबर बारा भारत के किस राज्य में केवल दो जिले हैं? आपका ओप्षन है A. गोवा में, B. असम में, C. मडीपुर में, D. मेघाले में आपका सही जवाब होगा A. गोवा में सवाल नमबर तेरा गांदी जी का जन्म किस राज्य में हुआ था? आपका ओप्षन है A. गोवा में, B. पंजाब में, C. गुजरात में, D. महाराष्ट्र में आपका सही जवाब होगा C. गुजरात में सवाल नमबर चौदा किस देश के लोग सबसे कम बीमार पड़ते हैं? आपका ओप्षन है A. भारत, B. अमेरिका, C. नैपाल, D. चीन आपका सही जवाब होगा B. अमेरिका सवाल नमबर पंदरा इमली खाने से कौन सी बीमारी ठीक होती है? आपका ओप्षन है A. कैंसर, B. गठिया, C. बुखार, D. हार्ट की बीमारी आपका सही जवाब होगा D. हार्ट की बीमारी सवाल नमबर सूला किस देश में साधी करने से पहले रोना पड़ता है? आपका ओप्षन है A. चेन, B. इंगलैंड, C. अमेरिका, D. भारत आपका सही जवाब होगा A. चीन सवाल नमबर सत्रा सूरज के सबसे करीब कौन सा ग्रहा है? आपका ओप्षन है A. सनीगरा, B. सुक्रगरा, C. अरुनगरा, D. बुद्धगरा आपका सही जवाब होगा B. सुक्रगरा, सवाल नमबर अठारा की चन उच्छालना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? आपका ओप्षन है A. बुरे दिन आना, B. भेग जाना, C. अपमानित करना, D. गंदा करना आपका सही जवाब होगा C. अपमानित करना सवाल नमबर उन्निस भारत का राष्टिय भोजन क्या है? आपका ओप्षन है A. खिचडी, B. रोटी, C. दाल चावल, D. इटली सामभर आपका सही जवाब होगा A. खिचडी, सवाल नमबर 20, इन्सान का दिमाग कितने वर्षों के बार कमजोर होने लगता है? आपका ओप्षन है A. 45 वर्ष, B. 50 वर्ष, C. 60 वर्ष, D. 70 वर्ष आपका सही जवाब होगा C. 60 वर्ष